हेलो गुड इवनिंग, मैं Pawan Rao, YouTube channel maths with Pawan Rao में आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ trigonometry. और trigonometry में मैंने चार पॉइंट आपको पढ़ाए थे, ए बी सी और डी, और उन पर बेस्ड क्वेश्चंस भी मैंने समझा दिए थे। उसके बाद मैंने ई पॉइंट समझाने की आपको शुरुआत की थी और उसके बाद एफ पॉइंट डिग्री और रेडियन समझा भी दिया और उस पर बेस्ड क्वेश्चंस भी करवा दिए थे। ई पॉइंट पर बेस्ड क्वेश्चंस मैंने नहीं करवाए थे। तो अब छोटे छोटे क्वेश्चंस जो हैं A B C D E F, जितने भी पॉइंट्स अब एफ पॉइंट तक मैंने पढ़ाए हैं, दो पॉइंट अपने पास बच गए जी और एच, जिसमें मिनिमम और मैक्सिमम अभी बचा है, और उसके बाद अपने पास होगा हाइट एंड डिस्टेंस। ये trigonometry का ही पार्ट होता है कंप्लीट। इसके 10 के लगभग क्वेश्चंस आते हैं मेंस में, तो ध्यान रखना जो 6 पॉइंट मैंने पढ़ा दिए हैं इस पर बेस्ड हम लोग 10 या 12 वीडियोस अब बनाएंगे, क्वेश्चंस के बनाएंगे। और उसके बाद में आप लोगों को जैसे ही क्वेश्चंस का पोर्शन अपना खत्म होगा उसके बाद मैं आप लोगों को अगला पॉइंट पढ़ाऊंगा जी, जो हमारा होगा मिनिमम और मैक्सिमम, और साथ ही उसके क्वेश्चंस करवा दूंगा। फिर एच पॉइंट में आपको समझाऊंगा हाइट एंड डिस्टेंस, और उसके बाद हम लोग उस पर बेस्ड क्वेश्चंस कर लेंगे। तो शुरुआत करते हैं हम लोग जो पाँच पॉइंट छः पॉइंट हम लोग पढ़ चुके हैं। छः पॉइंट के तो मैंने बीस बाईस क्वेश्चन करवा दिए थे आपको। जो पिछले पाँच पॉइंट हम लोग पढ़ चुके हैं उन पर बेस्ड छोटे छोटे और जितने भी अच्छे अच्छे नॉर्मली जो क्वेश्चंस बनते हैं, आइए उनको समझने की हम लोग शुरुआत करते हैं और उनको हम लोग सीखते हैं। जैसा मैंने पढ़ाया है, बताया है आप लोगों को, मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ मदर्स एजुकेशन हब जयपुर में, और ऑनलाइन पढ़ाता हूँ अनअकैडमी ऐप पर, अनअकैडमी प्लस पर। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ज्वाइन ही करो, लेकिन कोई भी स्टूडेंट अगर अनअकैडमी प्लस पर ऑनलाइन मुझे ज्वाइन करना चाहे तो वो मेरे चैनल का नाम maths with Pawan Rao referral code में लिख सकता है, ताकि आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिल जाए। वो लोग, मैं नहीं कह रहा हूँ जो भी मुझसे पढ़ रहे हैं वो ज्वाइन करो, मैं ये कह रहा हूँ कि जो लोग ज्वाइन करना चाहते हैं उनको वैसे टेन परसेंट डिस्काउंट हो सकता है ऑनलाइन में, और ऑफलाइन आप लोग जयपुर आ सकते हो मदर्स में। तो आइए अब हम लोग शुरुआत करते हैं अपने क्वेश्चंस की। छोटे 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 क्वेश्चंस हम लोग करते जाते हैं और फटाफट आगे की तरफ बढ़ते जाते हैं, क्योंकि शुरुआत में नौ दस वीडियो में मुझे नंबर तो नहीं पता, वहाँ तो मैं नंबर लगा रहा था, लेकिन अब नंबर मैं भूल गया हूँ उन वीडियोज़ के, क्योंकि काफ़ी पहले बनाए थे वो ऑपरेशन से पहले। तो अब हम लोग शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर अपने पास ये है, नंबर नहीं पता वैसे ही लिख लेते हैं, और ये चीज़ें मैं पढ़ा चुका हूँ इसलिए अब प्रैक्टिस करवा रहा हूँ आपको। साइन स्क्वायर थर्टी नाइन डिग्री, आसान, सबसे पहले आसान क्वेश्चन ही आते हैं कुछ तो। आप शुरुआत में सोचोगे सर टफ टफ क्वेश्चंस करवा दो, शुरुआत में आसान भी आएंगे, ध्यान रखना। और ये चीज़ें आपको आनी चाहिए। Cos square fifty one degree plus two tan eleven, tan eleven degree, tan thirty one degree, tan forty five, tan fifty nine और टेन सेवेंटी नाइन।
आगे लिखा हुआ है माइनस थ्री साइन स्क्वायर इक्कीस degree plus sine square sixty nine degree, ये अपने पास लिखा हुआ है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर ये अगर लिखा हुआ है तो हम लोग क्या करेंगे, देखिए आप लोग साइन स्क्वायर उनचालीस डिग्री, जब भी जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे के अलावा जब भी क्वेश्चन आ जाए, जीरो तीस पैंतालीस साठ नब्बे के अलावा कभी भी क्वेश्चन आ जाए तो मैंने आपको बताया था हम लोग डी पॉइंट से फिर उसको सोल्व करते हैं, ऐसा आपको याद होगा। अगर इनमें आ जाए तो टेबल बनवाई थी उससे सोल्व करते हैं, इसके अलावा आ जाए तो D point ninety minus theta ये होता है, और ये सारा का सारा मैंने आप लोगों को समझाया था। तो ध्यान दो, ये साइन स्क्वायर थर्टी नाइन तो ठीक है, ये नब्बे से कितना कम आप कहोगे उनचालीस कम है, तो कोस किस में चेंज हो जाएगा, साइन में, साइन स्क्वायर थर्टी नाइन। शुरुआत करेंगे छोटे छोटे क्वेश्चन से, धीरे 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 आगे की तरफ हम लोग बढ़ते जाएंगे। जैसे अपने पास ये लिखा हुआ है टू टेन इलेवन, वैसे तो आपको पता है टेन इलेवन और टेन एटी नाइन वन होगा, सेवेंटी नाइन वन होगा, ये इकतीस और फिफ्टी नाइन ऐड करने पर नाइन्टी हो रहा है तो वन होगा। एक तो वैसे प्रैक्टिस से अगर याद हो गया तो ठीक है, नहीं तो करोगे कैसे, two ten eleven ten thirty one, इसकी तो वैल्यू पता होती है, ये नब्बे से थर्टी वन कम है तो कोट थर्टी वन और उसको लिख सकते हैं कोट इलेवन इसको। ये three sine square twenty one तो ठीक है, ये नब्बे से इक्कीस कम है तो साइन चेंज हो जाएगा कोस में, और नब्बे से जितना कम होता है वो लिख सकते हैं हम लोग। तो टेन इलेवन कोट इलेवन वन हो गया, तो टू इंटू वन इंटू ये भी अपने पास वन हो गया, वन इधर वन है ही, और थ्री इंटू वन, तो दो एक तीन माइनस करोगे तो आंसर आ गया जीरो, ये अपना आंसर। तो आसान सा क्वेश्चन था, एकदम आसान क्वेश्चन, इसको हम लोग इस टाइप से सोल्व कर लेंगे, ये आप लोग ध्यान रखना। चलो अगला क्वेश्चन मैं समझाता हूँ। अब हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं, दस या बारह वीडियोस में मैं क्वेश्चंस के आप लोगों को प्रैक्टिस करवाऊंगा, जिससे आपको चीज़ें आसानी से और अच्छे से समझ में आनी शुरू हों। देखिए यहाँ पर अपने पास लिखा हुआ है इस टाइप से एक क्वेश्चन है, जैसे नंबर हमें नहीं पता, नंबर क्योंकि हम भूल गए हैं, वैसे ही पढ़ लेते हैं। Sine A cos B plus cos A sine B minus tan A tan B, ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं और एग्जाम में आते भी हैं, आए हुए ही करवा रहा हूँ मैं एक बार आपको। Sec square A minus cot square B, और हम लोगों को कहा है ए और बी कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हैं, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल हैं, पूरक कोण है। तो पूरक कोण या कॉम्प्लीमेंट्री एंगल मैं आप लोगों को समझा चुका हूँ ज्योमेट्री में, अगर आपको याद हो तो। कॉम्प्लीमेंट्री एंगल या पूरक कोण का मतलब बताओ क्या होता है। कॉम्प्लीमेंट्री या पूरक कोण का जो मतलब होता है वो होता है angle A plus angle B बराबर कितने डिग्री है, 90 डिग्री, दोनों का सम। कॉम्प्लीमेंट्री या पूरक का मतलब होता है दोनों का सम 90 डिग्री है। तो ये तो सीधा सीधा फॉर्मूला है साइन ए प्लस बी का।
माइनस, अब कंप्लीट को एक में बदलते हैं, या तो ए में बदल लो या बी में बदल लो। तो टेन ए तो ठीक है, बी की जगह हम लोग लिखेंगे tan ninety minus A. B की जगह ये जो बी है इसकी जगह नाइन्टी माइनस ए लिख दे और हम लोग एक में बदलेंगे इसको, कंप्लीट को। कंप्लीट जो है उसको हम लोग एक में बदलेंगे, सेक स्क्वायर ए ठीक है, आगे वाला कोट स्क्वायर बी जो है उसको नाइन्टी माइनस ए लिखेंगे हम लोग। तो देखिए यहाँ से इसकी जगह आप लोग लिखोगे sine ninety, A plus B ninety है, टेन ए और ये अपने पास नाइन्टी माइनस थीटा, बताओ क्या होता है, नाइन्टी पर और टू सेवेंटी पर चेंज होगा अगर आपको याद है तो। तो टेन नाइन्टी माइनस ए को क्या लिख सकते हैं हम लोग, कोट ए लिख सकते हैं प्लस सेक स्क्वायर ए, और ये अपने पास टेन स्क्वायर ए है। तो साइन नाइन्टी की वैल्यू कितनी होगी, one, tan A into cot A one, और sec square theta minus tan square theta one, तो आंसर कितना आ गया वन, ये अपना आंसर। तो मैंने कहा अगले दस बारह वीडियोस में क्वेश्चंस के ही बनाने वाला हूँ और ये सारे के सारे वीडियोस आप लोग देखना जिससे आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आनी शुरू हों। आइए अगला क्वेश्चन मैं आप लोगों को समझाता हूँ। अपने पास लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर ये, तो क्वेश्चन नंबर तो मैंने पता ही नहीं, ऐसे ही लगा लेंगे क्वेश्चन, है ना। ये नंबर आप लोग लिखते चलना, खुद लिखते चलना, जो पिछले नंबर थे ना उसी से आगे आप लोग लिखते चलना। जैसे ऑपरेशन से पहले जितने नंबर के क्वेश्चंस मैंने पढ़ाए थे उसके बाद आप लोग वो नंबर आप लोग लगाते लगाते आए होंगे। फिर बीच में मैंने आप लोगों को थ्योरी तो पढ़ाई, उसके साथ ही बीस क्वेश्चन आप लोगों को करवाती थी, बीस या बाईस क्वेश्चन किसके डिग्री और रेडियन के वो लगा लेना, और उसके बाद इसके नंबर लगाते चलना ताकि नोट्स बन जाए आपसे। जैसे tan fifty seven plus cot thirty seven, अगर ये क्वेश्चन आप लोग सोचो कि सर पहले से ही लिख कर दे दो, ये क्वेश्चन मैं लिख कर भी दे दूंगा तो भी वापस लिखना ही पड़ेगा एक बार बोर्ड पर, तो इससे अच्छा है वो टाइम बचाने के लिए उस पर मेहनत करने के बजाय मैं लिख ही देता हूँ क्वेश्चन बोर्ड पर एक बार लिख ही देता हूँ, क्योंकि इनके क्वेश्चंस लिखने आसान होता है। हाइट एंड डिस्टेंस जब मैं पढ़ाऊँगा उसके क्वेश्चंस पहले से आपको लिखे हुए मिल जाएंगे। और ए बी सी और डी ऑप्शन जो दिया हुआ है tan fifty seven, thirty seven, tan fifty three, B option दिया हुआ है tan fifty three, tan thirty seven या टेन फिफ्टी सेवन ऐसे दिया हुआ है। अगला ऑप्शन दिया हुआ है tan thirty three, tan fifty seven, फिर दिया हुआ है tan fifty seven cot thirty seven. इस प्रकार से अपने पास दिया हुआ है, या इसको टेन थर्टी थ्री कर लो। ऐसे चार ऑप्शन अपने पास दिए हुए हैं, तो इसको हम लोग कैसे सोल्व कर पाएंगे। देखो नीचे ऊपर भी 57, 37, नीचे 53 और 53, इस प्रकार से ये 33 है ना। क्वेश्चन सही कर लो थोड़ा सा।
ये 33 है, ये 53 है, 57 और 57, 37 ये दिया हुआ है। तो एंगल यहाँ पर अपने पास 90 से कम 57, 90 से कम 37, 37, 57, एंगल हम लोग सेम बना सकते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, ऊपर लिखेंगे टेन फिफ्टी सेवन प्लस ये 90 से कितना कम है, 53 कम है, तो इसको लिखेंगे हम लोग टेन फिफ्टी थ्री। ये मैं बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ, आप लोग शुरुआत से जो अपनी प्लेलिस्ट में जाकर trigonometry ढूंढिए और trigonometry का एक नंबर वीडियो से देखने की शुरुआत करो अगर आपको सही तरीके से और अच्छे से समझना है तो। तो यहाँ पर नीचे हम लोग लिखेंगे टेन फिफ्टी थ्री को क्या, क्या लिख सकते हैं हम लोग, कोट फिफ्टी सेवन लिख सकते हैं, और ये कोट फिफ्टी थ्री है। देखो अब अपने पास एंगल सभी सेम हो गए और कोट को टेन में बदलना तो बहुत आसान होता है, एंगल सभी सेम, सेम हो गए 53 53। अब कोट को टेन में बदलने के लिए हम लोग लिख सकते हैं इसको tan fifty seven plus tan fifty three upon one upon tan fifty seven plus one upon tan fifty three. यहाँ से आप लोग एलसीएम ले सकते हो, तो ऊपर तो यही रहना है tan fifty seven tan fifty three upon नीचे जो आएगा अपने पास वो आ जाएगा tan fifty seven tan fifty three. ये इससे कट गया और ये पलट कर ऊपर चला जाएगा, तो आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा टेन फिफ्टी सेवन और टेन फिफ्टी थ्री। ये अपना आंसर है। तो इसको आप लोग ये भी लिख सकते हो टेन फिफ्टी सेवन और कोट थर्टी सेवन, नब्बे से थर्टी सेवन कम है तो इसको ये भी लिख सकते हो टेन फिफ्टी सेवन और कोट थर्टी सेवन। तो डी अपना आंसर है, ये अपना आंसर हो गया। तो ऐसे क्वेश्चंस बन सकते हैं, छोटे-छोटे आसान आसान क्वेश्चंस हैं, लेकिन ये आप लोगों को चेंज करना आना चाहिए, ये बात आप लोग ध्यान रखना, इसको आप लोग याद रखना। आइए अगला क्वेश्चन मैं आपको समझाता हूँ। मैंने इसीलिए डिग्री और रेडियन भी पहले ही आप लोगों को समझा दिया, क्योंकि डिग्री और रेडियन के भी कई बार आपके बीच में क्वेश्चन, छोटे-छोटे क्वेश्चंस बन जाते हैं, इसलिए छः पॉइंट मैं आपको अच्छे से समझा चुका हूँ, उनको आप लोग याद रखना। अगला क्वेश्चन देखिए, आसान सा छोटा सा क्वेश्चन जो आपको आना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन ये अपने पास लिखा हुआ है साइन दस डिग्री छः मिनट और बत्तीस सेकेंड है trigonometry, लेकिन मैं आप लोगों को पढ़ा चुका हूँ डिग्री और रेडियन में सारी चीज़ें समझा चुका हूँ। जो स्टूडेंट ने अभी तक डिग्री और रेडियन वाले वीडियोस नहीं देखे हैं वो पहले देखिए, ताकि ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ सकें। इक्वल्स टू हम लोगों को दिया हुआ है ए बराबर ए दिया हुआ है, और देन हम लोगों से वैल्यू जो फाइंड आउट करनी है वो करनी है cos seventy nine degree fifty three minute twenty eight seconds plus tan दस डिग्री छः मिनट और बत्तीस सेकेंड ये हमें दिया हुआ है और इसकी वैल्यू हमें फाइंड आउट करनी है, जहां पर अपने पास ऑप्शन ए, बी, सी और डी, ए वन प्लस रूट में one minus a square upon नीचे दिया हुआ है रूट में वन माइनस ए स्क्वायर, ऐसा है। B option one plus root में one minus a square upon root में वन माइनस ए स्क्वायर, और ऐसे ऑप्शन है, मतलब आगे जो भी आ जाएगा वो हम लोग चेक कर लेते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, ध्यान रखना साइन 10 डिग्री 6 मिनट 32 सेकंड, यहाँ तो ठीक है 10 डिग्री 6 मिनट 32 सेकंड। आप लोग अगर साइन 28 डिग्री दिया हुआ है तो फिर दिमाग में रखना कि आप लोग कोस 28, टेन 28, सेक 28, कोसेक 28, यही वैल्यू आप लोग निकाल सकते हो, ये बात आप लोग ध्यान रखना। मतलब एंगल अपने पास सेम होना चाहिए। तो यहाँ तो 10 डिग्री 6 मिनट 32 सेकंड है, यहाँ 79 डिग्री 30 53 मिनट और 28 सेकंड है। लेकिन आप लोग 90 से कम देखोगे, ये जो 90 से कम है ध्यान रखना, ये 90 से 10 डिग्री 6 मिनट 32 सेकंड ही कम है, तो 90 से जितना कम होता है कोस चेंज हो जाता है साइन में, तो ये साइन 10 डिग्री 6 मिनट और 32 सेकंड इसको लिख सकते हैं हम लोग। और आगे ये तो सेम अपने पास है ही टेन वन डिग्री सिक्स मिनट और थर्टी टू सेकेंड, इस पूरे को थीटा मान सकते हो, एंगल सेम हो गया अब तीनों जगह। तो इसकी वैल्यू अगर दी हुई है तो पहली क्लास से आपको समझाते हुए आ रहा हूँ, अगर आपको याद है तो ये रेशियो होता है लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। तो यहाँ से बेस या आधार अगर आप लोग निकालोगे तो आधार या बेस जो होगा वो होगा रूट में वन का स्क्वायर माइनस ए स्क्वायर। ये लंब बटे कर्ण होता है, बेस निकालोगे तो कर्ण हाइपोटेनस के स्क्वायर में से परपेंडिकुलर स्क्वायर माइनस करना पड़ेगा। तो साइन अपने पास साइन तो ये दिया भाई ए लिख देंगे, टेन की जगह लंब बटे आधार, परपेंडिकुलर अपने पास ए है अपॉन बेस, बेस अपने पास वन माइनस ए स्क्वायर। तो एलसीएम लोगे तो नीचे वन माइनस ए स्क्वायर का रूट, तो a into one minus a square plus a, a बाहर कॉमन आ जाएगा और अपने पास आंसर आ जाएगा। ये आप लोग याद रखना। तो आसान सा छोटा सा क्वेश्चन है जिसको आप लोग याद रखोगे और ऐसे आप लोग इसको कर सकते हो। आइए अगला क्वेश्चन मैं आपको वापस से समझाता हूँ। तो आइए मैं अगला क्वेश्चन आपको समझाता हूँ। देखो क्वेश्चन नंबर तो पता नहीं, समझते हैं हम लोग। टेन फिफ्टीन डिग्री की जो वैल्यू दी हुई है, मैंने कहा ये आसान आसान क्वेश्चंस करवा रहा हूँ, लेकिन कोई स्टूडेंट सोचे कि सर शुरुआत में ही टफ करवा दो आप, ऐसे मत सोचना कि शुरुआत में टफ टफ लेवल बढ़ा दो ऊपर, फिर जो स्टूडेंट जिनको कम चीज़ें आती हैं उनको फिर कुछ समझ में नहीं आएगा। वो सिर्फ और जो जिनको सिर्फ और सिर्फ चीज़ें आती हैं वो पंद्रह बीस क्वेश्चन टफ देखकर उनको लगेगा कि हाँ कुछ फ़ायदा हुआ है। लेकिन हमें तो सभी को सिखाना है, जितने भी लोग ये वीडियो देख रहे हैं उन सभी को सिखाना है, इसलिए आप लोग इन क्वेश्चंस को भी बार बार करो। जो आसान क्वेश्चंस हैं उसी से आपका बेस मजबूत होगा, ताकि आप लोग टफ क्वेश्चंस फिर आसानी से समझ पाओ। टफ तो कुछ होता है ही नहीं, टफ तो वैसे अब मार्केट में नाम है, वैसे टफ कुछ होता है ही नहीं।
बाकी आपका डिपेंड करता है आप पर कि टफ है या पेपर इजी है। अगर आपने यहाँ तक पढ़ा और पेपर यहाँ से पूछा तो आसान हो गया, पेपर यहीं से पूछा पढ़ा यहाँ से है तो फिर वो पेपर आपके लिए टफ है। तो टफ कुछ नहीं होगा, धीरे धीरे थोड़ा सा लेवल हम लोग बढ़ा देंगे और वो आसानी से समझ में आ जाएगा। लेकिन उससे पहले ये क्वेश्चंस तो हम लोग करेंगे ही करेंगे। टू माइनस रूट थ्री और टेन फिफ्टीन वैल्यू जो पूछी है, then find the value of tan fifteen cot seventy five plus tan seventy five और कॉट फिफ्टीन। देखो, और एक चीज़ और, कुछ लोग सिर्फ और सिर्फ अपने बारे में, खुद के बारे में ही सोचते हैं, वो बात गलत है आपकी। आप लोग करते क्या हो कि सर ये वाला, जैसे मैंने मैं पढ़ा रहा था आपको जो मेंसुरेशन जब पढ़ा रहा था, आपने करना शुरू किया सर Trigonometry पढ़ा दो, Trigonometry पढ़ा दो, Trigonometry पढ़ाना शुरू किया तो किसी ने करना शुरू कर दिया सर आप लोग नंबर सिस्टम पढ़ा दो, नंबर सिस्टम। जिस स्टूडेंट को कोई नहीं आता, कोई चैप्टर कम वीक है, वो सिर्फ वही उसी के बारे में सोचता है कि सर ये पढ़ा दें तो अच्छा हो जाए। मुझे तो सभी स्टूडेंट्स के बारे में सोचना है, तो मैं मेरे तरीके से आप लोगों को पढ़ाऊंगा, जैसे जैसे सभी का जो सभी का ही बेस स्ट्रॉन्ग होता चले और सभी को समझ में आए, उसी तरीके से मैं आप लोगों को लेकर चलूँगा। तो आप लोग अगला जो चैप्टर होगा हमारा वो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में पहले कंप्लीट करूँगा और उसके बाद आप लोगों के लिए कुछ अर्थमेटिक के टॉपिक पढ़ेंगे। देखिए तो टेन फिफ्टीन की वैल्यू ये है, नब्बे से अगर कम आ जाए तो ये आप लोगों को याद होगा टेन फिफ्टीन, इसका ऑप्शन मुझे लिखने की ज़रूरत नहीं है। कोट पंद्रह, ये कोट फिफ्टीन लिख सकते हैं, नब्बे से सेवेंटी फाइव कम है और ये कोट पंद्रह है। अब टेन फिफ्टीन की वैल्यू अगर आपके पास है तो क्योंकि कोट फिफ्टीन की वैल्यू बनाना बड़ा आसान है, टेन पंद्रह अगर है तो कोट पंद्रह बनाना आसान है। टेन फिफ्टीन की वैल्यू टू माइनस रूट थ्री है तो कोट फिफ्टीन की जो वैल्यू होगी वो होगी अपॉन टू माइनस रूट थ्री। अब ऊपर नीचे इंटू करोगे, ये आप लोगों को पता होना चाहिए, इसमें मैं आप लोगों को सिखाऊंगा अलजेब्रा में कि डायरेक्ट आप लोग जब अंतर एक का और ऊपर भी एक लिखा हुआ हो तो डायरेक्ट टू प्लस रूट थ्री भी लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हो, कौन कौन सी चीज़ें लिख सकते हो, कौन सी नहीं लिख सकते, वो अलजेब्रा में बात करेंगे। अलजेब्रा भी मैं डिटेल से बहुत अच्छे से आपको पढ़ा दूंगा। तो ये टू माइनस रूट थ्री है और ये टू प्लस रूट थ्री है, सात सात तो आंसर आ जाएगा फोर्टीन, बाकी कट जाएगा रूट वाली टर्म, आंसर आ जाएगा फोर्टीन। ये अपना इस क्वेश्चन का आंसर है। आइए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं हम लोग, फटाफट क्वेश्चंस कर लेते हैं तभी ज़्यादा क्वेश्चंस हो पाएंगे। तो देखिए जो मेंसुरेशन था उसमें तो मैंने क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लगवा दिए थे एक दो तीन चार पाँच, क्योंकि उसमें मैंने आपको पीडीएफ भी साथ दी थी। इसमें पीडीएफ देने की ज़रूरत है नहीं क्योंकि क्वेश्चंस मैं लिखवा रहा हूँ, तो थोड़ी मेहनत आप भी करो, साथ साथ क्वेश्चंस लिखते चला करो और नंबर खुद लगाते चला करो। इसीलिए मैं इसमें नंबर नहीं लगा रहा हूँ क्योंकि वहाँ तो मैंने पीडीएफ दी तो इधर से क्वेश्चन देखना और उधर से क्वेश्चन देखना फिर आसान होता था दोनों की कौन सा क्वेश्चन है। इसमें मैं क्वेश्चंस लिखवा ही रहा हूँ, इसलिए अब नंबर देख कर मैं नहीं लगा रहा हूँ बार बार।
देखिए जैसे अपने पास दिया हुआ है टेन सेवेंटी किसके बराबर हो, टेन सेवेंटी की वैल्यू क्या होगी। ये छोटे छोटे और आसान आसान क्वेश्चंस होते हैं, लेकिन अगर किसी के नहीं किए होते हैं तो वो स्टूडेंट नहीं कर पाता। छोटे हैं, आसान है, लेकिन तभी कर पाओगे जब आपके क्वेश्चंस किए हुए हों। Tan fifty degree plus tan twenty degree upon two tan fifty plus tan twenty degree, tan fifty plus tan twenty degree और आगे दिया हुआ है two tan fifty two tan twenty. ये अपने पास क्वेश्चन दिया हुआ है। तो हमें पता है कि 50 और 20 में आएगा आंसर सारे ऑप्शन। ऐसे तो टेन सेवेंटी की कोई न्यूमेरिक वैल्यू भी होगी जो हम लोग नहीं निकाल सकते, 60, 30, 45 ये तो हम लोग निकाल सकते हैं। इसकी कोई न्यूमेरिक वैल्यू भी होगी जो हम लोग फाइंड आउट नहीं कर पाएंगे। तो इसमें आंसर देना है हमें 50 और 20 में। तो इसको क्या लिख सकते हैं, टेन सेवेंटी को हम लोग लिख सकते हैं, टेन सेवेंटी को लिख सकते हैं हम लोग टेन फिफ्टी प्लस ट्वेंटी। हाँ ना बताओ, लिखा जा सकता है क्या? फिफ्टी प्लस ट्वेंटी या ट्वेंटी प्लस फिफ्टी, जो मर्जी आए वो लिख लो, उसमें कोई प्रॉब्लम है नहीं, लिख सकते हैं। तो अब हमारे पास ए प्लस बी का फॉर्मूला, फॉर्मूले में आप लोगों को बता चुका हूँ, फॉर्मूले याद रखना, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. फॉर्मूले मैंने आप लोगों को अच्छे से समझा दिए थे। टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होगा, tan A tan B upon one minus tan A tan B, और कैसे आया ये चीज़ भी मैंने आप लोगों को समझाई है, तो वहाँ से इसको ध्यान से आप लोग देखिए। तो एक क्रॉस मल्टीप्लाई जब करोगे तो वन से इंटू होगा तो टेन सेवेंटी, ये जब इससे इंटू होगा तो minus tan seventy, tan twenty और टेन फिफ्टी, और आगे अपने पास tan fifty plus tan twenty. इसकी जो वैल्यू है टेन बीस और टेन सत्तर वन होता है। टेन टेन इंटू में ऐड करने पर नाइन्टी डिग्री हो तो वन होता है, आपको याद होगा क्यों होता है। ये तो एक तरीका है जो प्रैक्टिस से बाद, प्रैक्टिस के बाद याद हुआ है, बाकी पहले दिमाग में ये रखोगे कि नब्बे से बीस कम है तो टेन ट्वेंटी पहले दिमाग में ये आना चाहिए, मैं बहुत बार बता चुका हूँ। तो वन अपना प्रैक्टिस से धीरे धीरे ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि ऐड करने पर नब्बे है तो टेन को इंटू करने पर या कोट को इंटू करने पर नब्बे हो रहा है तो अपने पास एक बन जाता है। तो ये आ गया टेन सेवेंटी और ये टेन फिफ्टी बचा सिर्फ, उधर जाके ऐड होगा तो two tan fifty plus tan twenty, two tan fifty plus tan twenty, ये अपना आंसर आ गया बी ऑप्शन। तो ऐसे छोटे छोटे नॉर्मल आसान आसान क्वेश्चंस बनते हैं, तो ये अपना आंसर है। आइए अगला क्वेश्चन हम लोग समझते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास दिया हुआ है, हमें वैल्यू दी हुई है कि tan alpha equals to one by two, and tan beta equals to one by three ऐसे दिया हुआ है, और वन बाई थ्री नहीं टू दिया हुआ है, टू, एक बार टू कर लो फिर उससे भी कर लेंगे। तो अल्फ़ा प्लस बीटा कितना होगा, tan A plus tan B दिया हुआ है अपने पास वन बाई टू और टू, और हम लोगों से पूछा है कि आप लोग बता दीजिए अल्फ़ा प्लस बीटा क्या होगा, ये हम लोगों से पूछा गया है। तो हम लोग कैसे कर पाएंगे, कोशिश करना सीखने की, इस बात की कोशिश करना कि आप लोग इसको सीख पाओ। तो यहाँ पर टेन अल्फ़ा बराबर वन बाई टू और टेन बीटा बराबर टू और अल्फ़ा प्लस बीटा दिया हुआ है, तो इससे पहले अल्फ़ा लगा देंगे, टेन टेन लगा देंगे। तो टेन अल्फ़ा प्लस बीटा का फॉर्मूला बताओ, इधर से लिखना शुरू करते हैं। टेन अल्फ़ा प्लस बीटा का फॉर्मूला बताओ, टेन अल्फ़ा प्लस बीटा का फॉर्मूला होगा tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha tan beta. अब किसी स्टूडेंट के दिमाग में आ सकता है कि सर टेन ही क्यों लगाया, टेन नहीं लगाओ आप साइन लगा दो। यहाँ इससे पहले अल्फ़ा प्लस बीटा से पहले अल्फ़ा प्लस बीटा पूछा तो साइन लगा दो, तो अब यहाँ पर sine alpha cos beta plus cos alpha sine beta. अब आपके पास टेन अल्फ़ा की वैल्यू है, यहाँ से साइन अल्फ़ा और कोस अल्फ़ा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। आपके पास टेन बीटा की वैल्यू है अपने पास, तो यहाँ से कोस बीटा और साइन बीटा की वैल्यू निकालनी पड़ेगी, ये बात आप लोग ध्यान रखना। तो यहाँ से साइन अल्फ़ा साइन बीटा क्यों निकालें हम लोग, टाइम लगेगा, इससे अच्छा यही इसी से आप लोग रख लीजिए। तो हम लोग क्या करेंगे, टेन अल्फ़ा की वैल्यू है वन बाई टू, इसकी वैल्यू है two, one minus one by two into two, तो टेन अल्फ़ा प्लस बीटा बराबर नीचे जीरो आ गया, ये सोल्व करने पर नीचे जीरो, तो टेन अल्फ़ा प्लस बीटा बराबर आ गया अपने पास इनफाइनाइट, और इनफाइनाइट टेन कितने डिग्री पर होता है ये आपको याद होगा, 90 डिग्री भी आंसर आ सकता है या पाई बाई टू भी ऑप्शन में हो सकता है, ये आप लोग याद रखना। वैसे आप लोगों को ये पता होना चाहिए क्योंकि काफ़ी सारी प्रैक्टिस आप लोग कर चुके हो, प्रैक्टिस के बाद आपको ये चीज़ें पता होनी चाहिए कि टेन ट्वेंटी और टेन सेवेंटी वन होता है, यानी ऐड करने पर 90 डिग्री हो। प्रैक्टिस के बाद मैंने कहा याद होना चाहिए कि वन होता है, इसका मतलब उल्टा अगर कभी दे दे tan alpha into tan beta one दे दे इंटू करने पर, तो हम लोग बोलेंगे कि अल्फा प्लस बीटा 90 डिग्री उल्टा। तो इन दोनों को इंटू करने पर वन आ रहा है, वन आ रहा है तो tan alpha into tan beta one है, तो ऐड करने पर कितने डिग्री होगा, 90 डिग्री। ये चीज़ आप लोग ऐसे भी सोच सकते हैं। चलिए मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपको समझाता हूँ। देखो आप लोग, टेन अल्फा बराबर वन बाई टू और टेन बीटा बराबर वन बाई थ्री। Then हम लोगों से पूछा कि कोस टू ए की वैल्यू क्या होगी, हम लोगों से पूछा है कोस टू ए की वैल्यू क्या होगी, और जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो इस प्रकार से दिए हुए हैं, साइन ए साइन बी की फॉर्म में दिए हुए हैं ना, sine B sine two B cos two B, sine में ही ले जाओ, कोस तो नहीं, साइन थ्री बी और साइन फोर बी, ऐसे चार ऑप्शन दिए हुए हैं। तो कैसे कर पाएंगे आप लोग इन क्वेश्चंस को, किस प्रकार से हम लोग सोल्व करेंगे वो आप लोग देख देख लीजिए। कोस टू ए हम लोगों को दिया हुआ है, वैल्यू जो दी हुई हम लोगों को, कोस टू ए की वैल्यू हम लोगों को दी पूछा है, ये टेन अल्फा ए और बी कर लो अल्फा की जगह, क्योंकि ए और बी में आगे मैंने ए और बी लिख दिया, बीटा नहीं लिखा, तो इसको भी आप लोग थोड़ा सा चेंज ए और बी कर लो। कोस टू ए पूछा है, बी की फॉर्म में हम लोगों से पूछा है। तो देखो अगर आपको ये क्वेश्चन नहीं आता कि कौन से कॉन्सेप्ट पर बना है, तो कम से कम ये तरीका तो आपको आना ही चाहिए कि इसको हम लोग लिख सकते हैं one minus two sine square A, या आप लोग कोस टू ए को लिख सकते हो two cos square A minus one, या cos square A minus sine square A, या कोस की पावर फोर माइनस साइन की, कोई भी आप लोग जो फॉर्मूला आप लोग चाहते हो वो वाला फॉर्मूला लगा लीजिए। आप लोग one minus tan square A upon one plus tan, जो फॉर्मूला आप लोग चाहते हो वो लगा लो। फिर यहाँ से वैल्यू अपने पास टेन ए की वैल्यू है, किसकी वैल्यू है, टेन ए की वैल्यू है, तो मुझे बताओ साइन की वैल्यू निकाल सकते हो क्या आप लोग, साइन की वैल्यू। तो ये जो रेशियो होता है ये लंब बटे आधार का होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो यहाँ से हाइपोटेनस या कर्ण जो होगा वो रूट फाइव होगा। तो साइन अगर लिखना है तो one minus two sine square A, sine की वैल्यू होती है लंब बटे कर्ण, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, तो परपेंडिकुलर का काम तो कितना कर रहा है वन, लंब तो एक है और कर्ण अपने पास पाँच है, तो इसको लिखेंगे वन अपॉन फाइव। फाइव कहाँ से, यहाँ तो रूट फाइव है, फाइव क्यों आया, क्योंकि स्क्वायर था, तो ये सोल्व करने पर आ गया तीन बटे थ्री बाई फाइव। अब कौन से ऑप्शन को सोल्व करने पर थ्री बाई फाइव आ रहा है वो आप लोग चेक कर लो, वही अपना आंसर हो जाएगा। जैसे ये अपने पास पता है आपको कि लंब बटे आधार होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो यहाँ से अगर आप लोग हाइपोटेनस या कर्ण निकालोगे तो रूट टेन आ जाएगा, तीन का स्क्वायर नौ प्लस एक का स्क्वायर एक, तो अपने पास आ गया रूट टेन। तो साइन बीटा साइन बी अगर है तो साइन बी की फॉर्म में लंब बटे कर्ण, लंब एक है अपॉन कर्ण रूट टेन, अपने पास थ्री बाई फाइव आना चाहिए, नहीं हो सकता। दूसरा टू साइन टू बी की फॉर्मूला क्या होता है, two sine B cos B. चलो वैल्यू पुट करो, साइन बी की वैल्यू तो है वन अपॉन रूट टेन और कोस बी की वैल्यू होगी थ्री अपॉन रूट टेन, तो ये आ गया छः बटे दस, छः बटे दस का मतलब three by five, three by five ही चाहिए, तो अपना यह आंसर आ गया साइन टू बी, ये अपना आंसर है। तो जब नहीं आ रहा है क्वेश्चन तो फिर ऐसे करते हैं। अब बात यह है कि किस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड ये क्वेश्चन बना है, ये जो क्वेश्चन है वो कौन से कॉन्सेप्ट पर बेस्ड बना है वो मैं बता देता हूँ। जैसे अपने पास है टेन ए माइनस बी, या तो टेन ए और बी का दिया हुआ है तो या तो ए प्लस बी लिख लो या ए माइनस बी लिख लो। ए माइनस बी का जो फॉर्मूला होगा वो देखिए, tan A minus tan B या प्लस लिख लो plus tan B upon one minus tan A tan B. Tan A plus B का जो फॉर्मूला होता है tan A tan B upon one minus tan A tan B. हाँ, क्योंकि ए और बी का मान दिया हुआ तो पुट कर दो, one by two one by three, one minus one by two और वन बाई थ्री इंटू करोगे तो वन बाई सिक्स, इंटू करने के बाद वन बाई सिक्स आएगा, तो ऊपर भी पाँच बटे छः हुआ और नीचे भी पाँच बटे छः हुआ, तो टेन ए प्लस बी बराबर अपने पास वन आ गया, कट के अपने पास कितना आ जाएगा एक, और ए प्लस बी एक कितने डिग्री पर होता है, पैंतालीस डिग्री पर होता है। किस कॉन्सेप्ट पर क्वेश्चन बनाए वो मैं बता रहा हूँ। तो ए प्लस बी जो होता है वो फोर्टी फाइव पर होता है, वन ये लिख सकते हैं, वन आ गया और वन कितने डिग्री पर होता है, फोर्टी फाइव डिग्री पर, तो टू से इंटू कर दो, two A plus two B equals to ninety. क्योंकि हमें टू ए चाहिए तो इसको ये भी लिख सकते हैं टू ए बराबर नाइन्टी माइनस टू बी। अब कोस में चाहिए तो दोनों तरफ कोस लगाओ, cos two A cos ninety minus two B. Cos ninety minus theta होता है साइन थीटा, तो ये कोस टू ए के बराबर ये आ गया। तो ये अपना क्वेश्चन है। ऐसे ही कम से कम मैं दस या बारह वीडियोस आप लोगों के लिए बनाऊंगा और धीरे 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 हम लोग हर टाइप का क्वेश्चन ही करेंगे। तो जिनको आसान चीज़ें आती हैं उनको लगे कि सर थोड़ा टफ करो, तो वो धीरे धीरे थोड़ा सा वेट करो, धीरे धीरे हम लोग अपने स्टैंडर्ड को बढ़ाएंगे। आज की क्लास में सिर्फ इतना ही, बाकी चीज़ें हम लोग अपने अगले लेसन में कल पढ़ेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, और वीडियोज़ को आप लोग शेयर करते रहिए अपने WhatsApp ग्रुप या फेसबुक, जहाँ पर भी आप करना चाहते हो वीडियो को शेयर कीजिए आप लोग। Okay, thank you.